धन कमाना और धनवान बनना हर किसी का सपना होता है। इस सपने को पूरा करने के लिए लोग रात दिन मेहनत करते हैं, लेकिन कई बार जीवन में ऐसे मोड़ भी आते हैं जब व्यक्ति को असफलता का सामना करना पड़ता है और न चाहते हुए भी वह कर्ज में डूबता चला जाता है। लोग सोचते हैं कि पैसा आने पर कर्ज चुका देंगे, लेकिन किसी न किसी वजह से यह संभव नहीं हो पाता और कर्ज बढ़ता जाता है। लाख कोशिशों के बाद भी अगर आपको कर्ज से मुक्ति नहीं मिल रही है तो आप ये वीडियो अंत तक देखिए। आज हम आपको ज्योतिष शास्त्र में बताए गए कुछ उपायों के बारे में बताएंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं JBT ADHYATMA और मैं हूं आप सभी के साथ अंकिता। आपके घर में या आपके आस पड़ोस में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे लाख मेहनत और कोशिशों के बाद भी कर्ज से छुटकारा नहीं मिल पा रहा है, तो उसे यह विशेष उपाय ज़रूर अपनाना चाहिए। अगर आप कर्ज से छुटकारा पाना चाहते हैं तो अपने जीवन में एक नियम ज़रूर बना लें। रोज़ाना चींटियों को खाना खिलाएं। इसके लिए आप रोज़ाना आटे में शक्कर मिलाकर या उसकी पिंजरी बनाकर किसी पेड़ के नीचे जहां चींटियों का बिल हो वहां डाल दें। इसके ज़रिए आप कर्ज से मुक्ति पा सकते हैं। इसके अलावा शिवलिंग पर रोज़ाना लाल रंग के फूल अर्पित करने से भी कर्ज से मुक्ति मिलती है। इसके लिए आप सुबह शिव मंदिर जाएं और शिवलिंग पर लाल रंग के फूल अर्पित करें और साथ ही जल भी चढ़ाएं। ऐसा करने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और जातक को कर्ज संबंधित समस्याओं से छुटकारा मिलता है। इसके अलावा एक और उपाय है, कर्ज से मुक्ति पाने के लिए धन की देवी मां लक्ष्मी का पूजन अवश्य करें। मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए ओम श्री हिम कमले कमलाल्य प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्री हिम श्री ओम महालक्ष्मय नमः मंत्र का जाप करें। इसके बाद घी का दीपक जलाएं और आरती करें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलता है। तो ऐसी ही और वीडियोस को देखने के लिए आप जुड़े रहें JBT ADHYATMA के साथ। नमस्कार।